अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम दोबारा डेल्टन के ही आर्टिकल को डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि डेल्टन ने दो इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ करवाई और इन दोनों इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ को उसने अपने बड़े ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल में हमसे शेयर किया। आर्टिकल का नाम क्या है? Engaging children in close reading, multi modal commentaries and illustration remix. दो हज़ार तेरह में ये आर्टिकल लिखा गया था। एट the end Dalton ने कंक्लूजन निकाला और बताया कि आप किस तरीके से अपनी जो एक्टिविटी है बुक रीडिंग की, जिसको आप इंगेज कर रहे हैं मल्टी मॉडल Commentaries के साथ, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन या कोई भी ऐसे गैजेट के साथ जिसके अंदर डिफरेंट किस्म की लिंक्स मौजूद हों और गैजेट्स मौजूद हों और ऑप्शंस मौजूद हों, जिसे स्टूडेंट इस्तेमाल करके इंटरेस्टिंग तरीके से कहानियाँ पढ़ सकें, नज़में पढ़ सकें और उसमें कंट्रीब्यूट कर सकें। उनका कंट्रीब्यूट करना, उनका सोचना, उनका जवाब देना, उनका ऐड ऑन करना, उनका कॉन्ट्राडिक्ट करना, उनका एक्सप्लेन करना, ये बुनियादी तौर पे उनकी ना सिर्फ लैंग्वेज स्किल को डेवलप करता है बल्कि इंटेलेक्चुअल स्किल्स को भी डेवलप करता है। तो रीडिंग के अंदर कितने ही ज़बरदस्त तरीके से हम टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर सकते हैं और इस पूरे रीडिंग के प्रोसेस को कितना इन्हेंस कर सकते हैं आ, इस मामले में कि वो ज़बरदस्त बन जाए और उसके अंदर आ, बेहतरीन तरीके से मल्टीपल व्यूज़ जो हैं हमारे सामने बच्चों के आ सकते हैं और बच्चे एक दूसरे के व्यूज़ को बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। अब क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसको हमें ख्याल रखना चाहिए जब हम लिटरेचर को, स्टोरीज़ को, पोएम्स को मल्टी मॉडल जो Commentaries हैं उनके साथ मिक्सअप कर रहे होते हैं या हम अपने टेक्नोलॉजी के साथ मिक्सअप करके लेसन प्लानिंग कर रहे होते हैं। सो मल्टी मॉडल Commentaries के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि हम बच्चों को मौका दें कि वो ग्रुप में काम करें। That is a very very good idea. बच्चे जो हैं उनको हम डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर सेटअप कर सकते हैं। ग्रुप में सेटअप करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आ, बच्चों के साथ पार्टनर होते हैं, उनका कॉन्फिडेंस रेज हो जाता है और मल्टीपल स्किल्स जो हैं वो कंबाइन हो जाती हैं, वो एक दूसरे से बेहतरीन तरीके से सीख सकते हैं और बार बार टीचर के पास जाके पूछने की जगह वो एक दूसरे की हेल्प मदद कर सकते हैं, एक दूसरे को हेल्प आउट कर सकते हैं ताकि वो हाइपर टेक्स्ट को डेवलप कर सकें। और डेफिनेटली टीचर तो उन्हें गाइड कर ही रहा होता है ग्रुप्स को और सुपरवाइज़ कर ही रहा होता है। जब हम ग्रुप में काम करते हैं तो बच्चों को ये चांस मिलता है कि वो अपने आइडियाज़ को जो है मल्टी मॉडल कॉम्पोजिशन के अंदर वो लेकर आते हैं एक दूसरे के साथ मिलकर, और एक दूसरे के आइडियाज़ देख के उनके अपने आइडियाज़ जो हैं वो पॉलिश होते हैं और इम्प्रूव होने लग जाते हैं। अगर बच्चे बहुत ही छोटे हों जैसे कि आपके ग्रेड वन या टू के बच्चे हों, तो इसके साथ सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि जब बच्चे ग्रुप में काम करते हैं तो वो एक दूसरे से डिस्कस करते हैं, वो एक दूसरे को बताते हैं, वो एक दूसरे की कमेंट्स पर कमेंट्स करते हैं और एक दूसरे को असिस्ट करते हैं कि किस तरह जो हमारे पास टाइम है उसके अंदर अंदर हमने अपना काम मुकम्मल करना है और हाइपर टेक्स्ट लिख लेना है, और डेफिनेटली वो एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे होते हैं। इसी तरीके से टीचर्स को चाहिए ये कि जब बच्चों से डिस्कशन हो रही हो तो वो पेयर्स में बुलाएं, ताकि पेयर्स जो हैं वो अपने कमेंट्स दिखाएं, उनको डिस्कस करें। आ, एक बताए कि मैंने क्या काम किया, दूसरा बताए कि जी मैंने इलस्ट्रेशंस पे काम किया। इस तरीके से हर बच्चे को मौका मिलता है कि पेयर में काम करने के बावजूद या ग्रुप में काम करने के बावजूद वो बता सकें कि उन्होंने क्या काम किया है। आ, जब टीचर हैं छोटे ग्रुप्स के साथ काम कर रहे होते हैं जहाँ ज़्यादा बच्चे मौजूद नहीं होते, तो टीचर को चाहिए ये कि वो बच्चों को हाइपर टेक्स्ट खुद बना के दिखाएं, आ, करके दिखाएं, ताकि बच्चे जो हैं वो उनको फॉलो अप कर सकें और वो जो हाइपर लिंक्स है उसके ऊपर क्लिक करके वो अपने सेंटेंसेस भी उसके अंदर ऐड ऑन कर सकें। आ, उसके अलावा टीचर जो हैं ऐसे बच्चों को आइडेंटिफाई कर सकते हैं जो ऑलरेडी टेक्नोलॉजी में बहुत अच्छे हैं या जो आप गैजेट यूज़ कर रहे हैं वो उनको भी बहुत अच्छा इस्तेमाल करने आता है, एंड they get it कि आपने क्या बताया है कि क्या करना है, और उन बच्चों को एज अ लीडर ग्रुप में आ, जो है असाइन करें ड्यूटी कि वो सबकी हेल्प आउट करेंगे, मदद करेंगे, वो बताएंगे कि इस गैजेट को कैसे इस्तेमाल करना है, वॉइस को कैसे रिकॉर्ड करना है, कमेंट्स को कैसे टाइप करना है, गूगल से इमेज को उठा के यहाँ कैसे इंसर्ट करना है। जब स्टूडेंट जो है वो एक दूसरे के साथ काम कर रहे होते हैं तो डेफिनेटली वो एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं और बातचीत करके वो एक दूसरे के कमेंट भी पढ़ते हैं और वो डिफरेंट किस्म की इंटरेस्टिंग इंटरप्रिटेशन पे आ सकते हैं। राइटिंग फॉर अ व्यूअरशिप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर स्टूडेंट्स को ये पता चल जाए कि कोई उनकी प्रेजेंटेशन, उनके ये जो एक्सप्रेशन बलून्स हैं और उनके जो हाइपर लिंक टेक्स्ट है, हाइपर टेक्स्ट है, वो कोई पढ़ने वाला है और पढ़ने के बाद उस पर भी कमेंट कर सकता है, तो डेफिनेटली स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं। अब इस किस्म के गैजेट्स में जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये होती है वो ये होती है कि आपकी क्लास के तमाम स्टूडेंट के कमेंट्स आप पढ़ सकते हैं और वो तमाम स्टूडेंट ही आपकी ऑडियंस बन जाती हैं और वो आपके कमेंट्स पढ़ सकते हैं। इस तरह बच्चे ज़्यादा एंथुजियास्टिक होते हैं, उनको ज़्यादा मज़ा आता है स्टोरी पढ़ने में और इंटरेस्टिंग तरीके से स्टोरी को रीडिफाइन करने में या उसको एनालाइज करने में। उसके अलावा आप ये लिंक्स पेरेंट्स से भी शेयर कर सकते हैं और आपका कोई वहाँ पे राइटिंग और रीडिंग क्लब्स हैं वो भी शेयर कर सकते हैं और वो आपका इंटरेस्टिंग काम देख सकते हैं। आप इंटरनेट पे जाएँ, आपको बहुत से स्कूल्स की आ, जो इस किस्म की सोशल एक्टिविटीज़ हैं, उनके सोशल ग्रुप्स हैं, वो नज़र आएंगे और उनके आपके कमेंट्स और इस तमाम किस्म की चीज़ें आपको मिलेंगी। तो इसका मतलब है एक वाइडर ऑडियंस दी जा सकती है।
डाल्टन ने जो एक बहुत इंपॉर्टेंट सजेशन दी है वो ये दी है कि अगर आप पहली दफ़ा अपनी किसी कहानी को, छोटी सी कहानी या नज़म या कोटेशन को लेके बच्चों के साथ क्लोज रीडिंग का लेसन प्लान बना रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि इसके साथ टेक्नोलॉजी को मिक्सअप किया जाए, तो इट इज़ गुड कि आप इसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना बनाएं, इसको आप सिंपल बनाएं। ढेर सारे हाइपर टेक्स्ट की ऑप्शन के लिए हाइपर लिंक्स ना दें, ढेर सारी ऑप्शंस को एक ही दफ़ा इस्तेमाल ना करें, पहले ख़ुद करके देखें अपने कोलीग्स के साथ, आ, उसके बाद जो है आ, देखें कि क्या आप इसको प्रॉपरली क्लास में इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और फिर आ, आप अपने आइडियाज़ को डिस्ट्रीब्यूट करें अपने स्टूडेंट्स के साथ। आ, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो कि डेफिनेटली हाइपरलिंक से आ, बहुत अच्छी तरीके से फेमिलियर हैं कि इसे कैसे इस्तेमाल करना है। आ, जब आप उनके सामने ये गैजेट लेके आते हैं पावर पॉइंट स्लाइड, तो दे ऑलरेडी नो कि हाउ टू यूज़ इट। लेकिन बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जिनको ये गैजेट इस्तेमाल करने नहीं आते। इट इज़ गुड कि आप उनको छोटे से ग्रुप में लें उन बच्चों को और उनको प्रॉपरली ट्रेन करें, उनको बताएं, उनकी स्किल डेवलप करें और उनको हेल्प आउट करें ताकि वो प्रॉपर तरीके से इस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर सकें।